ॐ नमः शिवाय। आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि मंत्र कैसे काम करते हैं। मैं जानता हूं आप सबके मन में हमेशा कभी ना कभी ये सवाल ज़रूर आया होगा या कभी ना कभी इस सवाल ने आपके मन को ज़रूर टटोला होगा कि मंत्र काम कैसे करते हैं। क्या किसी शब्द को बार-बार बोलने से कोई शक्ति उत्पन्न होती है जो ये काम कर देती है? मैं जानता हूँ आप सभी ने कभी ना कभी अपनी ज़िंदगी में किसी ना किसी से ज़रूर सुना होगा कि फ़लाँ की माँ ने उसके ऊपर ये करवा रखा है तभी ये उसके पीछे रहता है, या इसने अपने बेटे पे ये करवा रखा है तो ये अपनी माँ का कहना मानता है, जहाँ बोलती है वहीं बैठ जाता है, जहाँ बोलती है वहीं खड़ा होता है, या इसकी बीवी ने उसकी बीवी ने, इस तरह के इत्यादि। तो क्या ये वाकई सच है कि मंत्र काम करते हैं, या ऐसा क्या है जो मंत्रों में जो हमें जो हम चाहते हैं वो होने लगता है केवल उनको जाप करने से? तो आज मैं आपको इसी के ऊपर कुछ जानकारी या ज्ञान दूंगा और उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो भी बहुत पसंद आएगी। देखिए, मंत्र जो होते हैं ये एक प्रकार से ध्वनि कंपन करते हैं, पैदा करते हैं, और ये क्योंकि संस्कृत में बोले जाते हैं और संस्कृत जो होती है वो देवलिपि मानी जाती है, देव भाषा, क्योंकि देवता संस्कृत में ही बात करते थे ऐसा कहा जाता है। और ज़रूरी नहीं है कि आप किसी मंत्र को जाप करके ही अपनी इच्छा को प्रकट करें या किसी चीज़ को आपको पाना है तो आपको मंत्र ही बोलना पड़ेगा। यदि आप किसी चीज़ को बार-बार बोलते हैं एक ही अवधि में तो कुछ समय के बाद वहाँ पे ऊर्जा प्रकंपन या फिर वाइब्रेशन जो है वो क्रिएट होने लगती है। और ये चीज़ आप देख सकते हैं, आप, आपने देखा होगा बहुत से लोग माला जपते हैं और अधिकतर लोग माला जप के छोड़ देते हैं, उनको नहीं पता कि माला जपने से कैसे फल मिलता है। आपने सुना होगा कि 108 माला या फिर 3000, 4000, जितने भी आपने कभी सुने होंगे कितनी माला करनी पड़ती है। तो माला की क्योंकि मोती होते हैं 108 वगैरह वगैरह, तो उसकी संख्या बांध दी जाती है। और माला, यदि आप कोई माला जाप करते हैं या कोई मंत्र है उसको जाप कर रहे हैं तो माला कभी भी तोड़े ना। कुछ लोग गुस्से में आके तोड़ देते हैं कि कोई असर नहीं हो रहा, कुछ लोगों से काम नहीं होता तो वो छोड़ के नई माला ले लेते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है, आपको उसी माला को ही बार-बार जाप करना है। याद रखिएगा, आपकी जो मंत्रों की शक्ति है वो माला में जाती है और कुछ समय के बाद अगर आप नोटिस करें तो उस माला के अंदर इतनी ऊर्जा आ जाती है कि वो वाइब्रेट होने लगती है।
ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकल में करी हुई हैं, इसलिए आप ये चीज़ें खुद आजमा के देख सकते हैं। और यदि आप एक माला, मान लीजिए आप माला जाप करते हैं, किसी कारणवश टूट जाती है, तो उसके मोतियों को दोबारा से पिरोइए, धागा नया डालिए, लेकिन मोती चेंज नहीं करने। और ऐसे करिए और कुछ समय बाद देखिए उस माला में आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, वो माला ही आपके लिए सब कुछ कर देगी। ऐसे बहुत से रहस्य हैं आज के समय में जो कोई नहीं बताता या कोई नहीं बताना चाहता, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि दूसरे इस गुप्त रहस्य या इस गुप्त कला को जाने। और क्योंकि अभी सुबह का टाइम है तो मैं आपके लिए एक मंत्र लेके आया हूँ। ये मंत्र माँ काली का है। कहते हैं सबसे जल्दी प्रसन्न होने वाली, सबसे अति अपने भक्तों पे दया करने वाली हैं, वो माँ काली है। उनके लिए एक बहुत ही दुर्लभ मंत्र है, आपने सुना भी होगा लेकिन उसका लाभ शायद आपको नहीं पता। अगर आप निराश हो चुके हैं जीवन से, कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, तो सब कुछ माँ काली के ऊपर छोड़ दें और उनसे इस मंत्र का जाप करें, उनका ध्यान लगाएं। उसके बाद देखिए क्या आपके जीवन में परिवर्तन आता है और आप कहाँ से कहाँ पहुँचते हैं। माँ काली का नित्य ध्यान करें और इस मंत्र का जाप करें। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते। इसका मतलब है जयंती, ये अलग अलग नाम है, जयंती, मंगला, काली, भद्रकाली, कपालिनी, दुर्गा, क्षमा, शिवाधात्री और स्वधा। इन नामों से प्रसिद्ध जगदम्बे आपको मेरा नमस्कार है। माँ काली के अनेकों नाम हैं और याद रखना, अगर माँ काली आप पे प्रसन्न हो जाए, वैसे तो माँ काली बहुत जल्दी प्रसन्न होती हैं, और अगर आपके ऊपर प्रसन्न हो गई तो आपको सोच भी नहीं सकते आपको क्या मिलेगा। धन, ऐश्वर्य, मान, सिद्धि, प्रसिद्धि, न, मैं नाना प्रकार के सुखों से आप सराबोर हो जाएंगे। और बहुत कुछ है ऐसा जो आप सोच भी नहीं सकते वो भी मिलेगा। लेकिन अगर आप इन मंत्रों का जल्दी इफेक्ट चाहते हैं कि इनका जल्दी बेनिफिट मुझे मिलने लगे, तो इन मंत्रों को आप अपने म्यूज़िक प्लेयर में, कंप्यूटर में, मोबाइल में कहीं पर भी बजा प्ले कर सकते हैं। जब मंत्र की ध्वनि फैलने लगे चारों तरफ, इतना होना चाहिए कि आपके रोम रोम में मंत्र सुनाई देना चाहिए। और मैं तो यूँ कहूँगा कि 24 घंटे में एक बार आपको वाइब्रेशन में स्नान करना चाहिए। वाइब्रेशन में स्नान करने का मतलब है इतनी तेज़ ध्वनि में आपको ये मंत्र सुनने चाहिए कि किसी भी प्रकार की त्रुटि ना बचे। और दूसरी बात ये कि आपने पहले ज़माने में देखे होंगे कि जो घंटे थे वो बहुत बड़े-बड़े होते थे और जैसे-जैसे समय बीतता गया वो छोटे हो गए। उनका बड़े होने का कारण यही था कि जब हम घंटा बजाते हैं तो उसका सही तरीका होता है घंटे के नीचे खड़े होकर बजाना। लेकिन आजकल क्योंकि मॉडर्न टाइम आ गया है तो वो उस चीज़ को भूल गए जो इस मॉडर्न साइंस से भी ज़्यादा एडवांस थी।
तो अगर आपको कभी भी कोई घंटा नज़र आए जो बहुत बड़ा हो या काफ़ी बड़ा साइज़ में लगे तो बिल्कुल उसके नीचे जाके फिर घंटा बजाइएगा। रीज़न ये होता है कि जब घंटी बजती है तो उसमें वाइब्रेशन क्रिएट होते हैं और जब हम किसी मंदिर वगैरह में जाते हैं तो हमारे दिमाग में जो विचार चल रहे होते हैं, जो कि दिन भर का कचरा होता है, उसको हटाने के लिए घंटी का प्रयोग होता है ताकि बिल्कुल साफ हमारा दिमाग हो जाए और फिर हम प्रभु के दर्शन करें ताकि हमें सकारात्मक ऊर्जा मिल सके। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी है कृपया ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हैं अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो। और इसी तरह आपका प्यार मिलता रहा तो मैं आपको देता रहूँगा और भी ऐसे वीडियो जो आपको कहीं नहीं मिलेगी। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, Durlabh Samagri में जुड़े रहिए। ओम नमः शिवाय।